Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूँ आपके साथ में विन्नी और आज मैं आपसे बात करने आई हूँ अपनी सफलता को हम सुनिश्चित कैसे करते हैं। हम सभी चाहते हैं सफल होना। इस दुनिया में हर कोई मेहनत करता है, हर कोई प्रयास करता है सिर्फ और सिर्फ सफल होने के लिए, लेकिन अपनी सफलता को सुनिश्चित हम कैसे कर सकते हैं, आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी। क्योंकि हर इंसान सफल होना चाहता है, पर इसकी क्या गारंटी है कि हम सफल रहेंगे। तो आइए आज आपको मैं छोटी सी कहानी के माध्यम से बताऊंगी कि आप कैसे अपनी सफलता को प्राप्त कर सकते हो, कैसे अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक छोटी सी स्टोरी। तो स्टोरी है एक शिष्य की और गुरु की। तो शिष्य के मन में बहुत दिनों से एक ही सवाल उठ रहा था कि मैं अपनी सफलता सुनिश्चित कैसे करूं, और उनके मन में बहुत दिनों से एक ही सवाल उठ रहा था कि मैं क्या करूं। और वो अपने गुरु के पास में जाते हैं और गुरु से ये सवाल करते हैं कि गुरुजी आप मुझे ये बताइए कि मैं अपनी सफलता को सुनिश्चित कैसे करूं, क्या गारंटी है मेरी सफलता प्राप्त करने की, क्या गारंटी है कि मैं सफल होऊंगा। तो उनके गुरुजी कहते हैं चलो मैं तुम्हें नदी के पास ले चलता हूँ और हम दोनों सैर करने चलते हैं। तो वो दोनों क्या करते हैं, सैर करने चले जाते हैं। जब वो दोनों नदी के पास में पहुंचते हैं तो जो गुरुजी होते हैं वो शिष्य से कहते हैं कि जाओ जाके नदी में जाके डुबकी लगाओ। और शिष्य को तो ये मानना था क्योंकि उनके गुरु का आदेश था, तो वो ऐसे ही करते हैं, जाते हैं नदी में और जाके डुबकी लगाते हैं। तो उनके जो गुरुजी थे वो क्या करते हैं, जो शिष्य का सर था वो उसे कस करना दबा देते हैं पानी के अंदर ही और उन्हें वहां से निकलने नहीं देते। और उनका शिष्य जो था वो झटपटा रहा होता है क्योंकि उन्हें सांस नहीं आ रही होती है। और थोड़ी देर बाद गुरुजी जो हैं वो शिष्य को बाहर निकालते हैं और जब गुरुजी शिष्य को बाहर निकालते हैं तो वो उनसे पूछते हैं कि तुम जब पानी के अंदर थे तब तुम क्या चाहते थे। तो शिष्य कहता है मैं सिर्फ सांस लेना चाहता था, जो मेरा फोकस था ना वो सिर्फ अपनी सांसों की तरफ था, मैं सिर्फ सांस ले रहा था क्योंकि मैं झटपटा रहा था और वहाँ पर मुझे कुछ भी नहीं सूझ रहा था, मुझे किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं थी, कोई मेरे दिमाग में बात नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ उस वक्त मेरा ध्यान था कि मैं सांस कैसे लूँ। तो गुरुजी ने कहा बिल्कुल ठीक, वैसे ही जिस शिद्दत से तुमने सांस ली है ना उसी शिद्दत से अगर तुम अपनी सफलता की ओर आगे बढ़ते जाओगे, प्रयास करोगे, अपने जीवन में मेहनत करोगे ना, तो तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा तुम्हारी सफलता को प्राप्त करने के लिए, और तुम्हारी सफलता सुनिश्चित है। तो यही कारण है हम क्या करते हैं, हम इधर उधर भटकते रहते हैं, इधर उधर प्रयास करते हैं, हाथ पैर मार रहे होते हैं, लेकिन अगर हम एक बार फेल हो जाते हैं, दो बार फेल हो जाते हैं ना, तो उसके बाद हम उस काम को छोड़ देते हैं। बल्कि अगर हम सफलता के लिए मेहनत कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, तो शिद्दत से करना चाहिए, ना कि इधर उधर भटकना चाहिए।
और हम लोग हमेशा क्या करते हैं, हम लोग हमेशा इधर उधर भटकते हैं, हम सबकी बातों में आ जाते हैं और हमेशा अपने जो फोकस है उसको डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं, इधर उधर भटकने लगते हैं सिर्फ लोगों की बातें सुन के। वैसा कभी नहीं करना चाहिए। अगर आपने अपने माइंड में एक गोल सेट कर लिया कि मुझे ये काम करना है, मुझे इसमें आगे बढ़ना है ना, तो आपको उसी में आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं है कि किसी और ने कोई बिजनेस किया या किसी और ने कोई जॉब की, उसमें उसकी तरक्की हो रही है तो इट मीन्स आपकी भी उसमें तरक्की होगी। नहीं, जिसमें आपकी रुचि है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है, आप उस चीज़ को करो, फोकस से करो, क्योंकि आपका फोकस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका दिमाग इधर उधर भटकता रहेगा तो आप कभी भी कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है अपने काम में कॉन्सेंट्रेशन पावर। तो आप इधर उधर भटकने से ज़्यादा अच्छा है कि आप अपने गोल की तरफ आगे से आगे बढ़िए, मेहनत करिए, क्योंकि कोई भी काम ना छोटा या बड़ा नहीं होता। अगर आप किसी भी लाइन में, किसी भी फील्ड में अगर आप मेहनत कर रहे हो ना, तो उस पर आप लेवल बहुत ऊंचे जा सकते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आप एक टीचर हो तो आप एक अच्छे लेवल पे नहीं जा सकते हो। अगर आप मेहनत करोगे ना तो क्या पता कि आप एक लेक्चरार बन जाओ, आप एक प्रिंसिपल बन जाओ। तो आपको उस लाइन में ही मेहनत करनी है। तो आपको जितनी आप मेहनत करोगे ना, आपका फोकस जितना अपने काम पर होगा ना, आपकी सफलता सुनिश्चित होगी। तो हमेशा अपने काम पर फोकस कीजिए, ना कि इधर उधर की बातों में ध्यान दीजिए, क्योंकि लोगों का तो काम है ना भटकाना, लेकिन आपका काम है अपनी कॉन्सेंट्रेशन पावर को, अपने ध्यान को भटकने ना देना और हमेशा अपने काम के लिए मेहनत करना। जितनी हो सके ना उतनी आप मेहनत कीजिए सफलता प्राप्त करने के लिए। तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आपकी सक्सेस आपके पास है, आपकी तरक्की, आपकी उन्नति आपके हाथ में है, किसी और के हाथ में नहीं है। अगर आप मेहनत करोगे तो आप बहुत आगे बढ़ सकते हो। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से आगे बढ़ोगे, किस तरह से आप अपने माइंड को कॉन्सेंट्रेट करोगे। तो कभी भी ना किसी पर ध्यान मत दीजिए, हमेशा फोकस कीजिए अपने ऊपर, कॉन्सेंट्रेट कीजिए, मेहनत कीजिए, आप डेफिनेटली सफल होगे। और बाबा तो आपके साथ हैं ही, और बाबा का आशीर्वाद भी आप सभी के साथ है। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं लूँगी समाप्ति। ओम साई राम, जय साई राम।